Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आईसीआर का एंट्रेंस एग्जाम सेवन एट नाइन सितंबर को है। ये पहले सेवन एट थर्टीन सितंबर को था, मगर इसको रीशेड्यूल करके अभी सेवन एट नाइन सितंबर को कर दिया गया है। आईसीआर के Admit Card फर्स्ट सितंबर को अपलोड हो जाएंगे, तो आप इसको इसकी website I C R dot N T A dot in से Download कर सकते हैं। उसमें आपकी Exam Center रिलेटेड इंफॉर्मेशन होंगी, आपका Exam Center कौन सा है ये उसमें इंडिकेट होगा। तो आप इसको फर्स्ट सितंबर को Download करके चेक कर लें और उसी के अकॉर्डिंग Exam Center तक पहुंचने के लिए प्लानिंग करें। अभी ये जो आईसीआर का एग्ज़ाम होना है यूजी के लिए 150 मिनट्स का एग्ज़ाम होगा। इसमें 178 सिटीज होंगे जहां पर ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। इंग्लिश और हिंदी दोनों मोड में यूजी का एग्ज़ाम होगा इसमें। अब हम बात करते हैं कि आपको Exam Center के दिन कौन-कौन से आइटम लेके जाने हैं, कौन-कौन से आइटम बैंड हैं, नहीं लेके जाने हैं। तो सबसे पहले Admit Card आपको लेकर जाना है, जो आपने एनटीए की वेबसाइट से Download किया है, उसके साथ अंडरटेकिंग भी Download होगी। तो आपने वो Download ए फोर साइज़ के पेपर पर प्रिंट कर लेना है और वो Admit Card लेकर जाना है एग्ज़ाम के दिन। इसके बाद में एक ओरिजिनल और वैलिड फोटो आईडी प्रूफ लेके जाना है जो गवर्नमेंट द्वारा इश्यू की गई है। इसमें हो सकते हैं PAN card, driving licence, voter ID, twelfth class board का एडमिट या फिर रजिस्ट्रेशन कार्ड। इसके अलावा पासपोर्ट, आधार कार्ड, इसके बाद में ration card, Aadhaar enrolment number ID के फोटो के साथ में, और इसके अलावा जो भी गवर्नमेंट की कोई अदर आईडी है वो भी आप ले जा सकते हैं। इसमें अटेस्टेड कॉपी नहीं चलेगी, आईडी प्रूफ की अटेस्टेड कॉपी नहीं चलेगी, ओरिजिनल होना चाहिए। और मोबाइल में स्कैन की हुई आईडी भी ये इसमें एक्सेप्ट नहीं होगी। इसके बाद में जो कैंडिडेट पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं वो सर्टिफिकेट लेके जाएंगे, अगर वो पीडब्ल्यूडी का रिजर्वेशन लेना चाहते हैं तो। अगर उन्हें स्क्राइब अवेल कर रखा है तो उसको अंडरटेकिंग के साथ में उसका भी फोटो आईडी प्रूफ लेकर जाना है। इसके अलावा आपको एक सैनिटाइजर बोतल लेके जानी है छोटे वाली। इसके बाद में एक ड्रिंकिंग वाटर बोतल ट्रांसपेरेंट बोतल में लेके जानी है।
और एक सिंपल सा ट्रांसपेरेंट जो पेन होता है जिसमें जो इंक है वो दिखाई देती है, अंदर रिफिल दिखाई देती है, वो ट्रांसपेरेंट पेन लेकर जाना है इसमें। इसके बाद एक पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ लेके जाना है जो वहाँ पर आपको अटेंडेंस सीट पर चिपकाना है। तो ये सामान आपको लेके जाना है। इसके बाद में आपने कोई भी पर्सनल आइटम नहीं लेके जाना है, जैसे मोबाइल फ़ोन हो गया, डिजिटल एनालॉग वॉचेज हो गई, फूड आइटम हो गए, स्टडी मटेरियल हो गए, लोकेट्स हो गई, बैग, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स और किसी भी प्रकार का कोई प्रतिबंधित सामान आपको Exam Center में नहीं लेकर जाना है। तो ये कंडीशन है। इसमें कौन-कौन सा आपने सामान लेके जाना है, Admit Card के साथ में क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं। इसके बाद में आपको रफ वर्क के लिए वहीं एक सीट मिलेगी Exam Center में ही, आपको अलग से कोई ब्लैंक सीट नहीं लेकर जानी है। इसके अलावा बाकी आप इसमें कंडीशनें देख लें, इसमें कौन-कौन से आइटम इसमें अलाउ हैं, कौन-कौन से आइटम इसमें अलाउ नहीं हैं। इसके बाद में आपका ऑन स्क्रीन पर राइट साइड में टाइम शो होता रहेगा, आप उसी टाइम के अकॉर्डिंग अपना पेपर सॉल्व करते रहें। तो ये जानकारी थी ICAR के Admit Card के बारे में और हमें एग्ज़ाम में क्या-क्या लेके जाना है Exam Center के लिए उसके बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।